पांच मिनट का समय निकाल कर जरूर पढ़े। यह मुद्दा भी इसलामिक जिहाद की तरह ज्वलंट और चिंताजंक है। सबको पता होना चाहिए। भारत में सबसे ज्यादा संपत्ती वाला उद्योगपती कौन है? अधिकतर लोगों को पता नहीं होगा। तीन लाख, तीन लाख करोड रुपए की संपत्ती का मालिक सिरो मलाबार चर्च, साइरो मलाबार चर्च केरल भारत देश का सबसे बड़ा उद्योगपती है। इसका 11,000 से ज्यादा संस्थानों पर नियंत्रण है और इसकी बहुत सारी सहायक और और और्गेनाइजेशन यू समझ लीजिए कि यह एक ऐसा व्यवसायक संस्थान है जो संपत्ती के मामले में भारत के सभी उद्योगपतियों का मुकाबला करने में अकेला ही सक्षम है। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आकड़े पढ़िए। इसके अधीन है एक नौ हजार प्रीस्ट, दो सैथीस हजार नन, तीन अचास लाग से ज्यादा चर्च सदस्य, चार चौनतीस डायोसेस बिशप इसाई मजभ के वरिष्ट धर्मगुरू, पांच तीन हजार साथ सो तिरसट चर्च, छे इकहत्तर पादरी शिक्षा संस्थान, साथ चार हज 960 शिक्षा संस्थान, 82614 होस्पिटल और क्लीनिक, 977 इसाई शिक्षन संस्थान, कुल मिलाकर इसके 11,000 छोटे बड़े संस्थान संचालित हैं, इनके उपर सबसे शक्तिशाली संस्था है, CMA Christian Medical Association, Christian Medical Association, CMA के अंतरगती देश भर में फैले हुए 1514 वह बड़े संस्थान आ CMA के 50 व्यापारिक संस्थान विश्व की स्टॉक मार्केट में रजिस्टर्ड है, अगर आप इनका सालाना तर्नोवर देखेंगे, तो कोई भी विश्व की बड़ी कंपनी इनके आसपास भी नहीं फटकती पूरे भारत देश में इस चर्च की पहुँच 50,000 गावों तक हो चुकी है, और विदेशों में भी इसके बहुत सारे सहयोगी संस्थान हैं, इस चर्च की सारी कार्यकारिनी के लोग मलेशिया के हैं, और पूरी मैनेजमेंट टीम भी मलेशिया की ही है साइरो मालाबार चर्च दुनिया के कैथोलिक इसायत का सबसे शक्तिशाली विंग है, और इसकी यह शक्ति इसकी संपत्ती की वजह से है यह income tax नहीं देता क्योंकि यह अलपसंख्यक संस्थान है, सरकार इसकी संपत्ती का व्यारा भी नहीं देख सकती इसलिए इसका आज तक कभी भी audit भी नहीं हुआ है इसी वजह से इसकी वास्तविक चलचल संपत्ती का आज तक देश के किसी भी विद्वान, बुद्धिमान, पोशियार, जागरूप, इमानदार और कर्तव्यनिष्ट कहलवाने वाले नेताओं को भी पता नहीं था, लेकिन अब यह देश के ग्रहमंत्री मोटा भाई की अस्थित लेखा, जो खा हमारी सरकार के पास नहीं है, अगर इनके खिलाफ कोई कोर्ट में जाता है, तो यह एक साथ हजारों लाखों लोग खड़े हो जाते हैं, जैसे की रक्त बीच, इसकी सारी संपत्ती का 50% हिस्सा तो इसके कॉन्वेंट शिक्षन संस्थानों के पास यह वहीं शिक्षन संस्थान है, जहां अधिकतर हिंदू बच्चे महगी फीस देकर पढ़ने जाया करते हैं, शिक्षा संस्थानों में बच्चों को भारतिय सभ्यता संस्कृती के मूलियों से दूर किया जाता है हम लोग कब समझेंगे कि हमारा ही पैसा एक दिन हमारी ही पीडियों को निगल जाएगा हमारा ही पैसा हमारे ही लोगों को धर्मांतरित करने में इस्तिमाल हो रहा है हमारे ही पैसे से हमारे ही सभ्यता संस्कृती के रक्षक साधों की हत्या हो रही है हमारा ही पैसा नकसलवाद और देश विरोधी कारियों में इस्तिमाल हो रहा है